The modulus function, modulus function, modulus या इसको हम कहते हैं एब्सोल्यूट वैल्यू function भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Absolute value function. इसका सीधा मतलब यह है कि जो मशीन है आपकी, function एक मशीन है ना, इसमें कोई भी वैल्यू डालिए हमेशा पॉजिटिव वैल्यू निकल के आएगी। तो पहली चीज तो ये होगी, ये ग्राफ कभी भी आपको नेगेटिव में नहीं दिखाई देगा, मतलब इस नीचे वाले भाग में दिखाई नहीं देगा, क्योंकि हमेशा पॉजिटिव निकल के आ रहा है। वाई हमेशा पॉजिटिव है, वाई हमेशा पॉजिटिव है, इसका मतलब ये ऊपर ही ऊपर दिखाई देगा। पहली चीज ये हो गई। दूसरा, इसको हम डिफाइन बताते कैसे हैं, पहले लिखते कैसे, पहले एफ एक्स बराबर ये मॉड एक्स, इसको modulus कहते हैं, इसको एब्सोल्यूट वैल्यू कहते हैं, राइट। ये हो गया। अब इसका मतलब क्या होता है, इसको कैसे डिफाइन करेंगे, एफ एक्स यदि, क्योंकि हमेशा पॉजिटिव आ रहा है, तो अगर पॉजिटिव है, अगर x greater than equal to zero है, यानी अगर कोई भी value greater than equal to zero है, जैसे आपने टू डाला तो आपका टू ही आएगा, फाइव डाला फाइव ही आएगा, तो जो भी डालेंगे वो अगर x greater than zero है तो x आ जाएगा। लेकिन जैसे ही आप नेगेटिव डालेंगे, x less than equal to zero है, तब अगर आप नेगेटिव फाइव डालते हैं तो क्या आएगा, अगर नेगेटिव फाइव डालते हैं तो ये आप मॉड हटाते हैं और सीधा नेगेटिव साइन और एक नेगेटिव साइन और जोड़ देते हैं इसमें, तो negative into negative five, mod हटा दिया और उसके आगे नेगेटिव डाल दिया, तो नेगेटिव इंटू नेगेटिव फाइव कितना हो गया, फाइव हो गया, ठीक है जी। तो आप क्या करते हैं, इसको नेगेटिव एक्स कर देते हैं, मतलब एक्स तो लिखेंगे साथ में नेगेटिव साइन और मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये इसका मतलब है कि एफ एक्स एक्स होता है x greater than equal to zero, और नेगेटिव एक्स किस लिए किया, क्योंकि हमेशा पॉजिटिव चाहिए, क्योंकि नेगेटिव के आगे नेगेटिव नहीं लगाएंगे तो पॉजिटिव नहीं होगा। क्लियर, ये हो गया। अब आइए आप इसके डोमेन और रेंज पे। डोमेन और रेंज देखिए कितने आसानी से निकल जाता है आपका। डोमेन हम यहाँ पर एक्स ले रहे हैं और उसी की वाई वैल्यू लेंगे, क्या आती है, function क्या है आपका, function है आपका है y बराबर मॉड एक्स, यहां से करूंगा मैं, ठीक है। अब आप देखिए अगर x की जगह मैं जीरो डालता हूं तो क्या आएगा, zero, zero, x is greater than equal to zero, equal to zero, तो यहाँ x आ जाएगा, जीरो इक्वल है ना। अगर x negative one डालेंगे तो आप नेगेटिव वन में क्या आएगा, नेगेटिव, नेगेटिव वन में नेगेटिव के आगे नेगेटिव लगा दीजिए तो ये प्लस वन आएगा, तो नेगेटिव वन के लिए वन, इसी तरीके से कोई भी आप वैल्यू लिखेंगे, नेगेटिव टू, नेगेटिव टू के लिए टू, नेगेटिव थ्री के लिए थ्री, ये सारा हो गया। अब पॉजिटिव पे आ जाइए, पॉजिटिव के लिए सारा एक्स ही रहेगा, तो positive x greater than equal to zero, one डालेंगे तो वन आएगा, टू डालेंगे तो टू आएगा, थ्री डालेंगे तो थ्री आएगा। ओके, हमेशा पॉजिटिव आ रहा है। इसका मतलब ये है कि इसका डोमेन क्या है, डोमेन में तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी नंबर डालती रही है। डोमेन क्या होता है, ये वाली वैल्यूज होती है जो इनपुट हो रही है, तो ये सारे रियल नंबर है, कुछ भी डालिए डजेंट मैटर। रेंज में क्या है, हमेशा पॉजिटिव वैल्यू आ रही है, तो रेंज को हम इस तरीके से लिखेंगे, रेंज को या तो हम आर प्लस लिख सकते हैं कि सारी पॉजिटिव वैल्यू आएगी, या फिर आप लिख सकते हैं, अच्छा तरीका ये है कि जीरो से ऊपर रहेगा और इनफाइनाइट तक जाएगा, है ना।
तो ये जो स्क्वायर ब्रैकेट है और राउंड ब्रैकेट ये इंक्लूसिव और नॉन इंक्लूसिव दिखाता है। तो आप जीरो टू इन्फिनिटी लिख दीजिए, या फिर आप आर प्लस भी लिखेंगे कि भाई रियल नंबर आएंगे प्लस आएंगे, बस ये भी, ये भी इसका रेंज ही होगा। ओके, अब इसका हम ग्राफ बनाते हैं, यहां पर आ जाइए, यहीं पे बना देते हैं इसको, मैं एक एक करके बताता हूँ। जीरो पे जीरो आएगा तो जीरो पे जीरो ये हो गया, वन पे वन आ रहा है तो वन पे वन आ रहा है, ये हो गया, टू पे टू आ रहा है, टू ये है, टू ये है, टू पे टू आ गया, थ्री पे क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है, तो ये आपका थ्री हो गया, ये आपका थ्री हो गया, थ्री पे थ्री ये हो गया। ओके, अब आइए आप नेगेटिव वन पे, नेगेटिव वन पे आते ही ये वन देगा आपको, तो ये वन तो यही है, तो ये हो गया। नेगेटिव टू पे आके ये पॉजिटिव टू देगा, तो नेगेटिव टू पे ये पॉजिटिव टू देगा, तो ये दोनों पॉइंट हो गए, तो यहां पर आ गया। नेगेटिव थ्री पे थ्री देगा, तो नेगेटिव थ्री पे ये नेगेटिव थ्री है, ये आपका नेगेटिव थ्री है, ये आ जाएगा। अब इसको बना दीजिए, ये लाइन बन जाएगी, पहले तो ये लाइन बनेगी और फिर ये लाइन बन जाएगी। ओके, ये आपका modulus function हो गया। तो modulus function में क्या है, इसको आर प्लस इसका आप रेंज लिखेंगे, या इसको ऐसे लिख सकते हैं कि x बिलोंग टू आर और x is greater than equal to zero, ये आपका modulus function हो गया।